असलाम अलेकुम एवरिवन प्यारी प्यारी व्यूवर्स को मेरे सलाम तो सर्दी है स्टार्ट हो गई और गाजर का हलवा हम ना खाए ऐसा हो नहीं सकता है तो चली आज बनाते हैं मेरे स्टैल में यानि यासना की स्टैल में गाजर का हलवा आप लोग भी अच्छा बनाते हो इसे अच्छे से क्लीन करना बहुत जरूरी है और अभी कोविन जहसा फिर से स्टार्ट हो रहा है तो इसको तो आप जादा होता है यह वाइट वाईट वाले भाग तो वह तो उतना नहीं निकल पाएगा लेकिन जो भी हो थोरा बहुत निकल जाना चाहिए और गाजर जब अ जाएं तो पीजर आपको काटना हो न बीच से भाग काट यह इसलिए होता है कि इससे गुट्लिय आसानी से निकल जाती है गुट्लिय एक दम निकालना जरूरी है इसलिए क्यूंकि गाजर कालवा मारा अच्छा फिर नहीं बन पाता है इसमें चीनी बहुत लग जाता है बस बीच से गुटलिया बच जाएगी उसे आपको फैक देना है बस सीम्पल बात क्यूंकि उसमें कुछ भी नहीं होता है तो देखिए मैं कितने असानी से निकाल ले रही हूँ गाजर का हलवा दो तरह का बनता है एक तो आपका दूकस करके बना सकते हैं और अगर आपको ट गाजर को कुकर में ट्रांसफर कर देती हूं देख सकते हैं गुटलिया बिल्कुल भी नहीं मेरी दीख रही होंगी अगर थोरे बहुत एक दो में रहे गए होंगे तो डोंट माइं आप लोग को सीज करिए कि सारे हटा ले तो चलिए मैंने सारा गाजर ट्रांसफर कुकर म इसके बाद मैं इसमें 1.5 kg पूरा 1.5 kg एड करूंगी आप लोग चाहें तो ज्यादा भी एड कर सकते हैं बट डेर केजी गाजर है उसके हिसाब से 1.5 kg मिलक है सफ इंसेंट है तो यहां मैंने 1.5 kg दूद एड कर लिए है उसके बाद इसे अच्छे से हीला लेंगे तो हील लाने दूँगे तो थीखे नहीं तो यह दो फ़ीजिल और जादा लगा लेंगे तो चलिए खोल कर देखते हैं अच्छे से पका है या नहीं साथ कि आप 방송 में शेयर कर दीच सकते हैं तो चेक करने के लिए आप सब्सक्राइब half grain or germ गॉछ लब गाजर mean तो ये हमारा गाजर 5 तरह मीशन लगार्य थाelijk सब्सक्राइब अब इसे एक बक dhuhना सब्सक्राइब इसे अस दुछा से प्रेस से जर समी। थोड़ा प्रेश प्रेस करके इसे चलाईए गूल जाएगा ज्यादा एकदम ताकत नहीं लगाना है इसे मिक्सी में भी गिराइन वगरा नहीं करना है इसे बड़ा चमच से प्रेस करके दबाएंगे तो देखिए कितना असानी से यह हो गया है इसे बस लगातार चलाते रहेंगे और दबा आधि-चे से घूल जाएगा जैसा गाजर का हलूआ होता है बिलकुल वैसा ही हो जायगा आप डेखते widget चाहिएगा मुझे तो गाजर का रहा काफी पसंद में हर सरदियों में दो सी तीन वडर बना लेती हूं अगर गर्मियों में मिलता है तो मैं गर्मी में भी बना लेती कि मुझे बहुत पसंद है आप लोग कमेंट करिए गा कि किसको किसको गाजर का लोग बहुत ज़्याद़ पसंद है और आप लोग भी सजेशन मुझे दीजिएगा कि मैं कहां पर मतलब गलत हूं तो मैं कोसिस करूंगी कि दुबारा मैं फिर से उसे ट्राइ करूं अच्छे स और यहां मैंने 100 ग्रम के आसपास घी ले लिया है आप चाहे तो बटर भी डाल सकते हैं बट घी ज्यादा बेटर रहेगा तो यहां देखिए मैं घी एड कर चुकी हूं सॉरी मैं वह क्लिप नहीं दिखा पाई घी एड करते हूं क्यूंकि मेरा जो मोबाइल था वह तो इसे अच्छे से खूब भूनेंगे थोड़ा कम से कम चार से पांच मिनट तक एटलिस तो इसे भूनेंगे और इसमें मैंने आधा कप मतलब ज्यादा नहीं मैंने 50 गरम के आसपास चीनी एड किया क्यूंकि गाजर मेरा और मुझे ज्यादा चीनी नहीं डालना पर है त अब इसमें हम लोग डालेंगे थोड़ा सा ड्राइफ रूट्स ड्राइफ रूट्स को मैंने मिक्सी में ग्राइड कर लिया था क्यूंकि बड़ा बड़ा सा इसका मुझे अच्छा नहीं लगता है खाने में तो मैंने इसे थोड़ा बारी ग्राइड मिक्सी में कर लिया थ ड्राइ फूट्स में आपको कुछ भी डाल सकते हैं वह आपके उपर है अब इसे अच्छे से चला लेंगे और इसे दो से चार मियट और भूनेंगे तो देखिए सारा मिल्क जो है वो सूख चुका है थोड़ा सा और इसे सुखाएंगे अगर आपको इतना पसंद है तो आप आप ऐसे भी खा सकते हैं यह भी टेस्टी लगेगा लेकिन अच्छा हो कि थोड़ा और फ्राइ कर ले तो वह ज्यादा अच्छा लगेगा टेस्ट देखिए पूरा एकदम से दूद सूख गया है देख सकते हैं और कलर भी धीरी धीरी चेंज हो गया है तो अभी हम इसमें थोड़ा सा वाइट तील डाल देंगे यह ओप्सनल है जरूरी नहीं है मेरे पास था तो मैंने डाल दी अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे स्क जाएगा इसमें से घी थोड़ा आलग होने लगता है तो टेश्ट इसका दुगना हो जाता है किसा गाजर का हलोभा थोड़ा अच्छे से बनाएं मेहनत करें तो अच्छा लगता है तो यह लिजिए हमारा गाजर का हलोभा रेडि हो गया खाए और खिलाए